असलाब लेक्वाइब आपरोब दिस इस बिलाल पॉप विडियो वाली सिरकार और आज के इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे फोन की अंबॉक्सिंग करने वाले हैं जो के मेरे हिसाब से बहुत ही अनेक्सपेक्टेड था वेल कुछ टाइम पहले वीवो ने वीवो का वीट्वेंटी लाँच किया जिसका रिव्यू बाइद टाइम ये वीडियो में अपलोड करूँगा होफुली आप लोग तक आ चुका होगा और ये जो फोन है ये मुझे बहुत जादा पसंद आया अब इस फोन का प्राइस टा लेकिन इस मुबाइल फोन का जो प्राइस टाइग है वो भी कम हुआ है और इसका जो अफिशल प्राइस टाइग है वो मैं यहां पर डाल दूँगा इस अराउंड 45,999 यहां पर जो वेरियंट पाकिस्तानी मार्केट के अंदर लाँच हो रहा है यह 8GB RAM और 128GB internal storage वाला है अ जो के आल दो काफी जादा optimized है लेकिन यहां पर Snapdragon 665 का यूज किया गया है जो कि मेरे इसाफ से सबसे बड़ा downgrade है लेकिन अगर आप features की बात करते हैं तो features बहुत जादा यहां पर दिये गए हैं यहां पर front camera है वो 32MP का है और यहां पर night selfie जैसे modes available है वीवो की एक बात मुझ है वो यहां पर दिया गया है तो again वो ही बात है कि इसके अंदर अगर कोई चीज compromise है तो वो इसका chipset होने वाला है other than that यह जो phone है एक अच्छी device बनती हुए नजर आ रही है यहां पर हम box को open कर लेते हैं by the way अगर आप box की look की बात करते हैं तो काफी अद तक जो वीवो V20 का बैक साइड पर आप देख सकते हैं कि इस mobile phone का जो camera setup है वो different होगा वीवो के original V20 से because यहां पर आपको rectangular camera setup देखने को मिल रहा है और यहां पर आपको और कोई fingerprint scanner की location नहीं मिलती क्यूंकि यहां पर आपको AMOLED display मिल रहा है और वीवो AMOLED displays के साथ हमेशा ही in-display fingerprint scanners जो है वो include कर यहां पर आपको जो charger है box के अंदर वो वीवो का flash charge 2.0 वाला मिल जाता है जो कि basically 33 watts के ओपर काम करता है और वीवो की flash charge के बारे में जो सबसे अची चीज मुझे लगी है वो यह है कि cross compatibility बहुत जादा है यह USB power delivery को भी support करता है और यह खुद भी 33 watts के ओपर काम करता है इसके वा टाइप C की cable है और वीवो के earphones यहाँ पर available है जो के बाकी companies के निस्पत कदरे अच्छी quality के earphones है जनरली या तो earphones दिये नहीं जाते और आजकल जो आ भी रहे हैं वो बहुत ही low quality के आ रहे है जो phone है भाई वो यहाँ पर हो गया है turn on तो हम इसका जो wrapper है इसको कर लेते है remove मैं इसको कर लेता हूँ जल्दी से setup और उसके बाद मिलते हैं अगे बाई तो phone यहाँ पर finally ready हो गया है और सबसे पहली चीज़ जो कि आप notice करेंगे वो यह है कि यहाँ पर जो front side है वो almost देखने में आपको वैसी ही लगती है जिस तरह original V20 के अंदे थी in fact अगर आप इस mobile phone यहाँ पर आपको back side पर plastic देखने को बढ़ रहा है जो कि अगर आप glass के साथ compare करते हैं जो कि V20 पर आता है तो एक downgrade है back पर triple camera setup है as opposed to the triple camera setup जो कि वहाँ पर आ रहा था वो ज़्यादा better quality का camera setup था design भी different कर दिया गया है जो चीज़ यहाँ पर मुझे पसंद आई है वो यह है कि इस mobile phone के अंदर भी fun touch हो है इसका latest version install है जो के android 11 based है और भाई this is the best operating system जो के आप पाकिसानी market में किसी भी android phone पे ले सकते हैं इससे बड़ी statement में नहीं दूँगा क्योंकि यह काफी अत्तक stock android है तो यहाँ पर आपको जो android की सारे facilities है वो वैसे ही मिलती है जिस तरह google ने intent की ह तो इसके अंदर जादा differences नहीं है और क्योंकि यह stock android है तो इसकी जो updates है वो भी सबसे पहले आएंगी in fact अभी भी अगर आप update की बात करते हैं दूसरे phones android 10 पे चल रहे हैं जिन पे android 11 की update आनी है या out of the box android 11 पे है तो updates का जादा मसला आने ही नहीं वाला है android 11 पे मैं एक मुकम इस category में मिल रही है क्योंकि generally हमें 5000 mAh की बैटरी मिलती है लेकिन then again अगर आपको एक पतला फोन चाहिए आपको एक lightweight फोन चाहिए तो आपको बैटरी थोड़ी जो capacity है उस पे कमी जो है वो देखनी पड़ेगी back side पर अगर आप नीचे वाई side पर देखते हैं type c की port headphone jack और आ आपर दो sims और एक memory card की जो option है वो available है रबल सीर यहाँ पर दी गई है जिसका मतलब यह है कि पानी इसके अंदर असानी से नहीं जाएगा जो left side है वो काफियत तक खाली है जबके right side के ओपर आपके buttons available है overall जो phone है इसकी fluidity में कोई भी मसला नहीं है on paper आपको शायद लगे कि optimized नहीं है लेकिन क्योंकि यह stock android है तो generally जो snapdragon 665 वाले phones होते हैं उनकी निसमत यह ज्यादा optimized होने वाला है यहाँ पर super macro, super wide angle और उसके लाब boke mode की जो option है वो available है back camera 48 megapixel का है front camera 32 megapixel का दिया गया है और V series की जो camera processing technology है जो software IR I think वो one of the best है और उसकी वज़ा से आपको जो camera quality है व battery वाली साइट से यह थोड़ा सा 0 जरूर करेगी क्योंकि जनरली इस प्राइस काटेगरी में आपको 5000 mAh की battery देखने को मिल रही है यह जो mobile phone है इसके अंदर बाकी चीज़ें जो काफियत तक V series की तरह ही होने वाली है तो V20 वाला जो review है वो देख लीजेगा मुझे कमेंट स